नमस्कार, आप देख रहे हैं pratapgarh blogs official, हमें ramkailash yadav. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाला हूँ दूध डेयरी में क्या रेट चल रहा है। अभी देख सकते हैं आप, हम जो है पर्ची निकलवा कर लाए हैं। दूध डेयरी पर हम गए थे, हमारे यहाँ एक ही किलोमीटर के रेंज पे 3 दूध डेयरी हैं। ऐसा कहा जाता है कि 5 किलोमीटर पर रेंज पर एक डेयरी होना चाहिए, लेकिन हमारे गांव में एक ही किलोमीटर के रेंज में 3 दूध डेयरी है। तो ये कैसे संभव है, इस पर भी चर्चा करूंगा। और अभी गाय का क्या रेट चल रहा है, भैंस का क्या रेट चल रहा है, सबसे हाई रेट क्या है गाय का, सबसे हाईएस्ट रेट जो है भैंस का क्या चल रहा है, और सबसे लो रेट क्या है गाय का, क्या अभी गाय पालन करना ठीक है या नहीं है, सारी चीज़ आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो हम वहाँ पर गए थे, हमारे जो भी गांव में दूध डेयरियाँ हैं, तो वहाँ से हमने पर्ची निकलवाया। जल्दी पर्ची तो नहीं देते लोग ना, वो बोलते थे कि पर्ची इसको भेजना पड़ता है निकाल करके। तो हम भी दूध डेयरी चलाए, हमें पता है कि ये पर्ची तो मान लो आप कितनी बार भी निकाल सकते हैं दिन भर में, चाहे 2 बार 3 बार 4 बार, तो निकाल कर दिए हैं। तो इसमें आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ हम लगा देते हैं, आप देख सकते हैं और बताऊँगा भी। <clears throat> इसमें देख सकते हैं नंबर वाइज है जो गाय का रेट होता है। गाय का रेट भी बढ़िया है, लगभग यहाँ पर गाय का रेट 40, 34, 32, 30, 42, 34, 37 इस तरह का रेट पड़ रहा है गाय का, जो कि अच्छा रेट हम कह सकते हैं, क्योंकि जब हम दूध डेयरी किए थे तो इस तरह का रेट नहीं मिलता था। गाय के बहुत कम रेट थे, 20 रुपये, 22 रुपये, 23 रुपये पड़ जाता था, तो किसान बहुत खुश होते। लेकिन कई साल हो गए, आज से कई साल पहले की बात हम बता रहा हूँ आपको। तो उस समय क्या है कि दूध गाय का बहुत कम था, लेकिन अभी जो हम बात करें तो 40 रुपया, 34 रुपया, 32 रुपया, 30 रुपया, 42 रुपया, 37 रुपया रेट मिल रहा है। तो गाय का काफ़ी बढ़िया रेट हम कह सकते हैं। अब भैंस की अगर हम बात करते हैं तो इसमें देख सकते हैं आप भी 44, 40, 41, 36, 47, 42, 43 तक है, और 32, 47 यानी कि 49 रुपया 50 रुपये तक रेट है इसका भैंस का। जो भी रेट पड़ा है 50 यानी 56 रुपया भी दिख रहा है हमें, 57 रुपया भी रेट दिख रहा है, तो 57 रुपया लीटर तक दूध है। तो ये हिसाब से क्या है, रेट किस हिसाब से तय होता है, किसान काफ़ी हैं जो इन्हें समझ में नहीं आता इसका रेट तय कैसे होता है, अभी वहाँ रेट कितने रेट चल रहा है। तो हमने इनसे पूछा जो ये डेयरी है, तो उनके वहाँ 52 का रेट चल रहा है। 52 का रेट का मतलब ऐसा नहीं होता कि जितने भी दूध आएंगे सब 52 रुपये लीटर जाएगा, कि जितने भी दूध आएंगे भैंस का 52 रुपये में जाएगा, तो ऐसा नहीं होता है कि 52 का रेट निर्धारित होता है।
उसके कुछ मानक होते हैं <clears throat> फैट और SNF का। अगर 52 का रेट की हम बात करते हैं तो 52 रेट किसान भाइयों ये होता है कि जैसे कि आपके यहाँ 52 का रेट दे दिए हैं तो उसका एक मानक यानी 7.5 फैट 9 SNF का ऐसा कुछ एक बनाया जाता है उन लोगों का मानक कि इतना फैट हो और इतना SNF आएगा तो इतना रेट उनको मिलेगा। तो 52 का रेट है। जब हम चला रहे थे तो शायद 38-40 का रेट था, 40 तक का था, 38-40। लेकिन अभी 52 यानी काफ़ी बढ़िया रेट है अभी कह सकते हैं। काफ़ी कई साल हो गए हमें दूध डेयरी को छोड़े हुए भी, तो बढ़िया रेट है। और आपके वहाँ क्या रेट चल रहा है? 52 का चल रहा है, कितने का रेट चल रहा है और गाय का क्या रेट पड़ रहा है, भैंस का क्या रेट पड़ रहा है? इसमें अगर हम कम से कम रेट की बात करें भैंस का, तो भैंस का जो दिखाई दे रहा है कम से कम जो है 36 भी पड़ रहा है, यहाँ तक कि हाँ वही 36 है, 36, हाँ 36, 37, 38, 39, 40, 41, 36, 37 जो है लो है इसका रेट भैंस का। और हाई रेट जो है इसका वही 57 या 58 के लगभग पड़ रहा है जो भैंस हैं। और गाय के अगर हम रेट की बात कर लेते हैं तो गाय का भी बढ़िया है, इसमें जो है 30 रुपये तक रेट पड़ रहा है गाय का, और 30 रुपये रेट काफ़ी बढ़िया रेट हम कह सकते हैं। अगर हम अभी जो है किसान भाई अगर गाय पालन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, गाय में बेनिफिट है। और इसमें जो है गाय का रेट भी बढ़िया मिल रहा है, 32, 33, 40, 42 तक जा रहा है, तो गाय बढ़िया है। अगर आप गाय पालन करना चाहते हैं दूध डेयरी के लेने के लिए तो गाय पालन ज़रूर करिए, गाय में बेनिफिट है। लेकिन गाय में क्या ठीक रहता है, गाय उतना ज़्यादा मतलब परेशान नहीं करती भैंस के मुकाबले, तो भैंस के मुकाबले गाय भी थोड़ा सस्ती रहती है, मिल जाती है। अब इसमें एक बात और आ जाता है किसान भाइयों की दूध डेयरी जो बात होता है कि एक ही किलोमीटर के रेंज में 3 दूध डेयरी मिल रही है, ये किस तरह हो जाता है? तो ऐसा भी कहा जाता है कि दूध डेयरी, एक दूध डेयरी दूसरे दूध डेयरी से थोड़ा दूरी पर होना चाहिए, लेकिन ये तो जो है दूध डेयरी एक ही किलोमीटर के रेंज पे 3-3 दूध डेयरी है, तो ऐसे कैसे संभव है? जैसे कि इस साइड जाओ 1 किलोमीटर रेंज पे दूसरी डेयरी है, इस साइड जाओ तो तीसरी डेयरी है, बीच में जहाँ खड़े हैं वहाँ एक डेयरी है, यानी 3 डेयरी से लाइन लाइन से है, तो कैसा संभव हो जाता है? तो <clears throat> ऐसे में क्या है, संभव इस तरह हो जाता है कि जब वहाँ पर जो दूध डेयरियाँ होती हैं देंगी, वो आपके आसपास ये तो 10 मीटर के रेंज पर भी दे देंगे, 100 मीटर का रेंज है वहाँ भी दूध डेयरियाँ खुल जाएंगी, 2 से 3 डेयरियाँ आ सकती हैं। उसमें क्या होगा, यहाँ पर जितनी दूध डेयरी हैं सब अलग अलग कंपनी की है, लेकिन अब कंपटीशन आ गया है, कंपटीशन है, वहाँ भी कंपटीशन, वहाँ भी, वहाँ भी, तो रेट बढ़ने के भी कारण हो सकते हैं कि हर कंपनियों की दूध डेयरी आ गई हमारे गांव में। तो जितनी भी दूध डेयरी, जितनी भी कंपनी आएंगी, जितनी ज़्यादा कंपनियां दूध डालेंगी डेयरी, उतना ज़्यादा किसान को फ़ायदा होगा, उतना ही ज़्यादा उनको रेट मिलेगा। स्वाभाविक है, जहाँ किसान ज़्यादा रेट पाएंगे वहाँ ज़्यादा दूध देंगे, जहाँ कम रेट पाएंगे वहाँ दूध देना कम कर देंगे। तो इससे क्या है, किसान को फ़ायदा है। तो यही है लॉजिक, जो एक ही किलोमीटर पर 2 3-3 दूध डेयरियाँ हैं, यही कारण है। अलग दूध डेयरी सेम कंपनी जो होगी वो उतने रेंज पर नहीं देगी, उसका मानक होता है 4 से 5 किलोमीटर का, तभी दूध डेयरी देती हैं। और जैसे अदर कंपनियां हैं तो वो कोई दिक्कत नहीं हो, तो दो तीन क्या वो 4 से 5 भी आ सकती है, फिर चौथी कंपनी आएंगी वो भी डाल देगी, पांचवी आएगी वो भी डाल देगी, लेकिन वो पास में भी डाल देगी, कोई उन्हें दिक्कत समस्या नहीं आता है। और अगर बात की जाए रेट का, तो रेट ठीक ठाक अभी हम कह सकते हैं। पहले के मुताबिक जो हम दूध डेयरी जब चलाते थे तो काफ़ी कम रेट था, लेकिन अभी जो रेट मिल रहा है भैंस और गाय का ठीक ठाक रेट है, 57 रुपया 58 रुपये तक है भैंस का रेट। और आपके वहाँ जो है क्या रेट चल रहा है, कितने रुपए में मिल रहा है, गाय का क्या रेट चल रहा है, भैंस का कितना रुपये लीटर जा रहा है, और गाय का क्या रेट है, लो से कितना प्राइस है, ज़्यादा प्राइस क्या है, आप भी जो है नीचे कमेंट ज़रूर करें। हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें।